कि 23 नंबर का फैक्टर हम पढ़ेंगे और यह हम पढ़ रहे हैं उर्मी का गुणांग अब देखो उर्मी का गुणांग बैसिकली होता क्या है पुर्मी का पूर्मी का गुणांक पूर्मी का गुणांक होता है आपका ripple factor पूर्मी का गुणांक क्या होगा आपका ripple factor तो English में इसको क्या बूलेंगे हम ripple factor यह ripple factor अब देखो ripple factor basically होता क्या है सबसे पहले तो हम यह समझे अब देखो ripple factor होता क्या है कहां से निकल कर आता है ripple factor में क्या क्या question बनेंगे क्या question exam में आये हुए हैं यह सब पता होना बहुत जरूरी होता है ripple factor निकल कर आता है आपके rectifier से rectifier क्या होता है बोले rectifier एक ऐसी electronic circuit है जो AC को DC में बदलने का काम कर रही है तो diode से निर्मित या फिर आपके SCR से निर्मित एक ऐसा electronic arrangement एक ऐसा electronic circuit जो की AC को DC में परिवर्तित करने का काम करता है rectifier कहलाता है अब rectifier जो DC बना रहा है वो pure DC नहीं है वो आपके pulsated DC होता है pulsated DC क्या होता है pulsated DC वो DC होता है जिसमें AC और DC मिल कर आता है ठीक है ripple factor क्या करता है यह देखता है कि उस output में कितना AC है उस output में कितना AC है इससे हमें ये पता लगता है, अभी ripple factor का value अगर जादा आ रहा है, तो इसका मतलब जो भी output आपको मिल रहा है, उसमें AC component का value जादा आ रहा है, अगर ripple factor का value कम आ रहा है, तो इसका मतलब ये है, कि जो भी output आपको मिल रहा है, उसमें AC component का value जो है, वो कम आ रहा है, अभी बास स electronic circuit है जो की AC को DC में बदलने का काम कर रही है अब यह जो भी आपके पास DC बना रही है वो प्यॉर DC नहीं है वो pulsated DC है pulsated DC का मतलब क्या है बोले pulsated DC एक ऐसी आपके पास DC है जिसमें AC component merge होका रहा है रिपल फेक्टर यह बताता है कि कितना AC component आ रहा है अब यह बताओ यह रिपल समझ में आये कि नहीं है अब यह समझ में आ गया तो आपके बोलोगे ज्यादा मतलो कम चाहिए, ऐसे circuit बनाओ, ऐसे circuit चुनो, जिसमें ripple factor की value कम आए, तो ripple factor basically क्या होता है, कि rectifier के output में उपस्थित AC component का RMS मान, और DC component का अनुपात, जो है, वो ripple factor कहलाता है, दुबारा बोल रहा हूं, rectifier के output में उपस्थित, आपके AC component का RMS मान, और DC component का अनुपात, ripple factor कहलाता है, आरेफ कहलाता है, आद समझ में आ गई, लिखवा दूँ, चलो, लिखवाना का है, मैं लिखूंगा आपके लोग, लिखवाने का गावन तो शाम वाले बैच में होता है, अभी आप देखो, rectifier, rectifier के output, rectifier के output में उपस्थित, उपस्थित, AC component, AC component का RMS मान, तथा DC component, component का अनुपाथ, DC component का अनुपाथ, रिपल फेक्टर कहलाता है, अनुपाथ, रिपल, रिपल फेक्टर, रिपल फेक्टर, रिपल फेक्टर, इस उर्मी का गुणांख, उर्मी का गुणांख, कहलाता है, कहलाता है यह आपके definition खतम, मामला खतम ripple factor बैसे के लिए क्या है कि rectifier के output में उपस्थित आपके output में उपस्थित AC component का RMS मान और DC component का अनुपात ripple factor कहलाता है अब देखो ripple factor की definition clear हो गई आपको, इसका मतलब ripple factor RF is equal to क्या होगा RMS value of AC component क्या होगा आपके पास RMS value value of AC component RMS value of AC component divided by आपके पास क्या DC component divided by DC component यह होता है हमारा ripple factor आपके पूरा derivation वगएरा पढ़ते थे प्रत्यूकिता परिक्षाओं में आप इन सब विधाओं से दूर हो यहाँ पर पता है आकडों पर बात की जाएगी आपके derivation पर बात नहीं जाएगी आपसे simple question इसके बात पुछेगा एक तो यह पूछेगा question यह भी ऐसे नहीं पूछेगा यह भी पता है बड़े प्यारे नन्ने मुन्ने तरीके से पूछता है ripple factor is equal to यह आपके पास क्या होगा IAC बटा IDC यह आता है कभी कबार थोड़ा confuse कर देता है confuse कैसे करता है आप देखो या तो यह चार वी कल्पों में देखने को मिलेगा क्या फिर देखेगा I RMS बटा IDC I RMS बटा IDC फोलो दोनो एक ही चीज़ है कि नहीं तो कहीं यह लगा रखा कहीं यह लगा रखा दोनो अगर option में दिख जाता है न तो मैं अगर बहुत precise हूँ तो मैं I RMS divided by IDC पर जाओगे आप बताओ AC component की कौनसी value आपको वहां से उठा के लानी है RMS value इसका मतलब अगर यह विकल्प और यह विकल्प मेरे को मिल रहा है तो यह की तरब जाना है लेकिन कहीं किताब वो ने क्या किया आप लगा लो यार IAC बटा IDC या तो आपको यह option में डालना ही नहीं चीए था और अगर आपने option में इसको डाला है तो फिर इसका सम्मान भी करना चीए था समझ रहो ना बात को? इसको वो सम्मान मिलना चीए ना तो कि यह के रहा IDC है अब AC करेंट में तो 17 तरीके के मान होते हैं क्या कोई सी मान? लिखो average लिख दूँगा क्या उपर में? AC का average value भी तो होता है ना? लिख लूँगा क्या average लिख? दिखा? instantaneous value of alternating current भी होती है लो लिख लो IAI लिख लो वापे क्या IAI लिख लोगे क्या? तो ना तो आप IAI लिख पा रहे हो ना आपके पास क्या peak लिख पा रहे हो ना वापर आपके पास क्या average लिख पा रहे हो आपको चाहिए क्या RMS value चाहिए root mean square value चाहिए और अगर वो पड़ा हुआ है तो फिर आप उसको दोगे लेकिन मुझे दिक्कत होती है क्यार यह दिया हुआ है और माला में उत्तर क्या दे दिया? यह दे दिया हुआ है अब क्या करें? बच्चा आगे बुच रहे हैं गुरू जी आपने क्लास में लेक्चर में ये बात की थी? हाँ की थी इस बात पर अड़ा हुआ हूँ लेकिन इसमें दो तर ये दे रखा है इस बात पर ये अड़ा हुआ है अब दोनों कुछ नहीं कर सकते इतनी किताव में जाके करेक्शन करोगे यार आप लोग चलो, यहां तक clear है यहां तक बाते clear है इसके बाद देखों, हम आगे बात करते है इसके बाद जो अगला question बनाया है नहीं लोगों ने वो question क्या निकल कर आता है वो आता है, simple आप से बोलेगा rectifier का नाम और पूछेगा rectifier की value दुबार बोल रहा हूँ rectifier का नाम और rectifier की ripple factor की value पूछेगा, अभी देखना यहां से आपके पास क्या है मैं लिख रहा हूँ rectifier, district कारी बोलते हैं इस कुछी इंदी में district कारी district कारी, और उस district कारी के respect में ripple factor का मान ripple factor का value जो है वो पूछता है यह सीधा-सीधा प्रश्ण निकल कर आता है आपका सीधा-सीधा प्रश्ण निकल कर आता है यहां से इसका और इसमें table भी बन जाती है आप इदर देखो सबसे पहले हम बात करते है तो आप से पुछेगा half wave rectifier का ripple factor half wave rectifier अभी तक rectifier नहीं पढ़ा है आपने पुड़ी दिक्क्रत हो सकती कि या rectifier तो पढ़ाया नहीं नहीं rectifier की value लिखा दी इन्होंने तो हम factor पढ़ने आये हैं और college time पे आपने rectifier पढ़ा होगा rectifier देखो क्या होते हैं एक तो half wave rectifier होता है एक आपके full wave rectifier होता है एक bridge rectifier होता है एक center tap आपके पास क्या है rectifier होता है तो के लावा 3 phase के rectifier भी होते हैं 3 phase में वह half wave rectifier और full wave rectifier चलता है as it is चलता है अभी हम बात करते हैं half wave rectifier को हिंदी में कहते हैं तरंग दिश्टकारी फुल्वेव रेक्टीफायर को हम हंदी में कहते हैं पूर्ण दिश्टकारी और बाकी तो फॉटेखर उब कि यू युक्तिधू पहल इह पूरिक्तने प्राइट्ट्रीफ्पास हो इन दिक होगी जैसे जैसे मैं circuit enhance करता रहूँगा, circuit की quality बढ़ाता रहूँगा, half wave rectifier वो शुरुवाती rectifier था जब हम rectifier के बारे में सीखी रहे थे, फिर हमें पता लगा कि भाई ये पूरी तरीके से rectify नहीं करता, ये केवल half wave को ही rectifier करता है, बाकी की half को छोड़ देता है, मेरे को चाहिए कि दोनों wave जो है, मेरे rectifier होके, मुझे DC मिले, तो फिर हमने बात की, full wave rectifier, this is full wave rectifier, ये full wave rectifier, center tapped rectifier, पता आपको, full wave rectifier या फिर इसको center tapped, full wave rectifier भी बोल सकते हुआ, और इसका मान होता है, 0.48, 0.48 आएगा, या फिर आंकडा हो सकता है, 0.482 आजाए, तो ध्यान रख लेना, आ आपके, इसके बाद होता है, bridge rectifier, bridge rectifier होता है, सेतु दिष्टकारी, तो सेतु दिष्टकारी का ripple factor जो है, वो भी सेम होगा, 0.482, आप बताओ, ये कम हुआ कि नहीं हुआ, कम हुआ, अब इस कम होने से, आप क्या समझ रहे हो, आपका समझना बहुत जरूरी है, अगर आप आपके समझोगे ना, तो तुम्हारी छाती पर बेड़ जाएंगे, और मूम दलेंगे, आपकड़े हैं अगर आपने इनको आपकड़े समझा, लेकिन अगर मालो आपकड़ों को महसूस कर पा रहे हो, ये आपकड़े जो कम हो रहे हैं, ये basically मेरे rectifier circuit मे AC component का मान कम हो रहा है और वहाँ pure DC मेरे को जादा मिल रही है, तो जब ये value कम होगा, देखो उपर की तरफ क्या है, आप देखो, जो ripple factor का formula है इधर बगल में लिखते हैं, ripple factor is equal to IAC बटा IDC, आप खुश सोचो, ये factor आपको बढ़ा करना है, तो इसका value जब ज़्यादा होगा, तो ये factor का value automatically ज़ हो रहा है, तो इसका मतलब ये value या तो बढ़ रहा है, इसनी इमान कमा रहा है, या फिर ये value आपके पास घट रहा है, दोनों बाते एक ही है, चुकि हिस्सा तो आप एक ही कर रहा है, ये आपके पास पैन है, अब बीच में से कर दूँगा, बराबर, बराबर, अगर मैं इ आपके पास, अगर DC component का value बढ़ रहा है, तो no doubt, AC component का value कम हो रहा होगा, और factor लगातार आपके घट रहा होगा, देखो लगातार फेक्टर घट रहा है, ये दोनों सेम है, फोड़े से हमारे transformer का issue हो गयता है, या आपके, transformer महंगा पढ़ रहा था, इसलिए हमने क्या कर रहा चेंज किया था, इसके बाद देखना, अगला आपसे जो पूछता है, वो पूछता है, थ्री, पीज, ये न, half, wave, half, wave, rectifier, ये पास, three phase, half wave, rectifier, और three phase, half wave, rectifier की, तो आपके पास ripple factor होती है, वो होती है, 0.17, इसलिए होगी आपके, 0.17, आप अप फिर कम हुआ कि नहीं हम बात करते है, three phase, जब तक three phase half wave और three phase full wave नहीं देखते, तब तब ये आकड़े महसूस नहीं होते, अभी आप देहना, आकड़े आपको और feel होंगे, हाँ यार, वास्ता में बहुत कम हो गया, अभी देखो, three phase full wave rectifier, तो यहाँ मैंने three phase में half wave को rectified किया है, यहाँ मैं पू हम प्रीश्ट होईगी नहीं, तो यहाँ से यहाँ तक चलाऊंगे, और लगातार factor कम हो रहा है, लगातार आपके AC component का value जो है, वो down होता जा रहा है, और DC component का magnitude बढ़ता जा रहा है, बगर यह पूचता है, कि आप बताईए, half wave rectifier का ripple factor कितना होता है, 1.21, full wave rectifier का 0.48, आप ब्रिज rectifier का 0.48, आप बोलता है, कि 3 phase half wave rectifier का 0.17, 3 phase full wave rectifier का 0.08, clear?